पूजा होती है मानशिक पूजा, कौन सी होती है? मानशिक पूजा, मन से ही जो पूजा की दाती है मानशिक पूजा का मानशिक पुन्य का फल मिलेगा कलियूग में दिसेशता है आप एक कांत में बैठ गए और एक कांत में बैठ के आँखे बंद करके भगवान का ध्यान कर ले अब गोपाल जी को हम नहला रहे हैं अब गोपाल जी को हम बस्त्र पहना रहे हैं अब गोपाल जी को हम धोग लगा रहे हैं मन में के पाप नहीं लगेगा, मन सा तुमने, बढ़ा को पाने के लिए लोग हजारों परसों की समाधि लगाते थे अब फिर भी कारंटी नहीं कि फ्री खर दाला एक डाले थे फरी का रचोंदिंगी रिशी इंसव ने शरीर को अ तपा तपा के मिट्टी बना दिया, भगवान नहीं मिले, अजरा कलियूग की विशोषा देखिए, द्वापर में खुब नाम शंकीरतन की अथरवी भगवान नहीं मिले, अब कलियूग की विशेषता क्या है, ये तुलुशी कृत नामायर की चौपाई है, सभी वक्त वोले कलियूग के बले, नाम अधारा, सुमीदे सुमीदे मेरे, उतर नहीं पारा सुमीदे सुमीदे मेरे, उतर नहीं पारा कलियूग के बले, नाम अधारा कलियूग के बले, उतर नहीं पारा सुमीदे सुमीदे मेरे, उतर नही वक्त वारा सुमीदे बढ़ सुमीदे मेरे, उतर नहीं पारा शुमीदे presence झाल झाल कलियोग के मल नाम अधारा सुनीरे मेरे पतर हनारा सुनीरे मेरे पतर हनारा कल युग केवल नाम अधारा सुमिर सुमिर नर उत्त रहें पारा केवल आप नाम को पकड़ लीजिए और उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते इस नाम को ही पकड़ करके जप करते रहें और ये नाम ही आपको भवशागर से पार लगा देगा तपस्या की जुरूरत नहीं है केवल बैठ गई भजन करो इसकी जुरूरत नहीं है चाय जैसे करते रहो ये नाम ही आपको पार लगा देगा ये कलियू की विशेष्टा है सुमेरे सुमेरे नरव उतर रहीं पारा राजा परिक्षत ने सोचा बाभाईवा इसमें गुड़ तो बहुत अच्छा है तेसमें शतीउग में भगवान को पाने के लिए शरीर को तपा-तपा के दीमक लगजाते थे शरीर में भग़ाद नहीं मिलते थे अब कलियूग की क्या सुनर मिसेष्टा थोड़ा सा सुमेरे भज़न कर लो तो राजा परिक्षप ने कहा अच्छा सुन जहां तक मेरा राज है ना मेरे राज को छोड़ के बाहर निकल दा कलियूग ने का महाराज जहां से सूर उदय होता है जहां अस्तो दवा तक तो आपई का राज है कहां जायें छोड़ के रहने के लिए कोई इस्थान बता दो तो लादा प्रिक्षत ने कहा कहां कहां देघा द्युत्म पानम इस्त्रिया सून यत्रा धर्मस्ट स्विधा यत्रा धर्मस्ट मेधा निवह ये में चार जगinator देhने के लिए कौन कौन शी धिउत्म पानम दिउत्म जुँआ जहां होगा तो जुआ में छल कपट के रूप में कल्यूग तेरा निवास होगा पानड़ मदिरा का जहां पान किया जाएगा मदिरा में मद के रूप में कल्यूग तेरा निवास होगा मद के रूप में कल्यूग के रूप में कल्यूग तेरा निवास होगा अब मदिरा पीने वालों क्या कले तो रहती ही रहती है क्योंकि कल्यूग है ना मदिरा में तीसरा इस्टांदिया इस्त्रियम जो बेश्या व्रत्ती जहां होगी जो पुरुष लोग चरित्र हिंता का काम करेंगे परिश्त्री गमन करेंगे बहां कल्यूग का निवास होगा बेश्या प्रती से जो इस्त्रियां धन कमाएंगी जो पुर्श लोग परिश्त्री कमन करेंगे बहां कल्यूग का निवास होगा और चोथा इस्तान क्या दिया है जुआ जूआ में छल कपट के रूप में कल यूग 13 निवास होगा ये चार जगे बताई हैं कल यूग के लेने के लिए अब गुद्धी पर जोर लगाया कल यूग ने सोचा जब तक राजा में कल यूग का निवास नहीं होगा तो जंता में तो होने वाला नहीं है इसलिए समसे पहले कलियू का प्रभाव लाजा पी होना चाहिए मगर ये लाजा तो ऐसा है ना तो दावू पीता है ना जुआ खेलता है ना परिश्त्री गमन करता है ना तो चरित्रहीन है ना जुआ खेलता है इसमें तो कोई अबुड नहीं है मगर इसमें प्रवेश करें तो करें कैसे तो कलियूग ने कहा महराज हमें एक दो जोगे और बता दो रहने के लिए तो लादा परिक्षत ने कहा कलियूग सोने में भी तेरा निवास होगा अब जैसे ही सोने का नाम लिया तो लादा परिक्षत सिर पर सोने का मुकुट लगाए थे उसी सोने के मुकुट में कलियूग ने प्रवेश कर लिया अचा अगर सोने में कलियूग ने प्रवेश किया है तो सोना भी दो तरीके का होता है काउन से सोने में प्रवेश किया है जबकि भाग्वत गीता भी कह रही है भाग्वत गीता में भगवान कनिया स्वयम कह रहे है धातुओं में सोड धातुग में हो कृष्ण कह रहे है और धन साक्षात लक्षमी कामता रहे तो कलियूग फिर इसमें कैसे रह सकता है और आज के समय में हमारी सोड की तो पूजा होती है दीपावली पे सोने की पूजा होती है की नहीं अगर इसे में कलीउग का निबास है फिर उसकी पूजा क्यों होती है सब लोग को खरीदते हैं धंधेरश के दिन कोई सोना खरीदता है कोई चानी का शिक्का तो कापी लोग लेक्ंटक आते एं प्रिटे ना पूजह कियों होती है काली निवाश पूजह किया एं और आज कर माता हैं तो सब सोना ही पेंती है, माते का टी का भी सोने का, गले का हार भी सोने का, हातों की चूरी भी सोने की, सोना ही सोना हातों में भी सोना, तो कलियुक ने निवास कहा किया, सोने में निवास नहीं किया, धर्न भी दो तरीके का होता है, अधर्म से कमाया हुआ घर में जो सोना आएगा उसमें कलियुक का निवास होगा और उस सोने में निवास कलियुक का होगा तो उस बैक्ति को नीद नहीं आती है लात को आप देख लो ना नजर उठा के जरा देख लो जो चोरी करते हैं जो डकैती डालते हैं उनको लात को चैन की नीद नहीं आती है हाथ यह नहीं आती है वो इंतजार करते हैं और आइसा नहीं कि गोली हमारे सीने को चील के पार ना का जाएं जो धर्म हृष्टा करते एं deux होता है घेत सब्सक्राइब किनारे तो किसमें निवास किया है अधर्म के सोने में यह जो मुकुट कहां से आया है जाण से सुनीए कहां से आया है जो कंष के ससूर्थे ना जरासंद टो जरासंद का वदह किया थैं। बीम जी ने विए दो था नो घोन सा के द्वारा ये मुक्ट आया थाube ईडिक पहना गया था राजा प्रिख्षाट को इसी लिए कलीयुंग मुक्ट में निबाश कर लिया है और कलियुग ने देखा, अब तो राजा पहले ही पहले चोटें चलाएं, जब राजा अधर्मी होगा, तभी तो जनता अधर्मी होगी, और सबसे उपर जब राजा अधर्मी होता है न, चोर डागु डकेत होता है न, तो जनता धीरे धीरे पने आप चोर डागु डकेत हो ज हरत देश का पहले राजा ही ऐई स nessa ल़ागतों है क्योंकि यह दोस्ट प्रतिये प्रोप्ति पीरियों सब्सकिन है निकलेगा धीरी धीरी अे जिसे घंकड़ धीरे प्रवाव पड़ेंगा थे धीरे घंता भी सुन्दरखा थोजाएगी परोपकारी हुझए किर सब्सक्राइए अग reverse